आज मैं इस Video में आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि किसी भी Pendrive को bootable कैसे बनाया जाता है। तो आप यहां देख रहे हैं कि बहुत सारे यहां Pendrive है, जैसे सैंडिस्क का है और यहाँ किंगस्टन का भी है। आप कोई भी कंपनी का एक Pendrive खरीद सकते हैं, कम से कम उसका स्टोरेज कैपेसिटी होना चाहिए आठ जी बी। आठ जी बी या सोलह जी बी का आप Pendrive मार्केट से ले सकते हैं। उसके बाद इस Pendrive में कैसे bootable बनाया जाएगा वो चीज़ मैं आपको इस Video में बताने जा रहा हूँ। और इस Pendrive में हम Windows 7, 8 और 10 का bootable बनाएंगे, यानी कि एक ही Pendrive में ऑल इन वन bootable बनाएंगे। तो चलिए चलते हैं पीसी पे। तो आप देख रहे हैं कि ये मेरा पीसी है। इसमें हम क्या करेंगे, इस Pendrive को सबसे पहले हम क्या करेंगे, लगा देंगे। Pendrive लगाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो आपके लैपटॉप में इंटरनेट का कनेक्शन होना चाहिए। उसके बाद आप क्या कीजिए, गूगल क्रोम को ओपन कर लीजिए और यहाँ पे आपको टाइप करना है गेट इनटू पीसी। यहाँ पे फर्स्ट जो दिख रहा है get into PC download free your desire app, यहाँ क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस तरह का विंडो ओपन होगा। अब इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे बहुत सारा सॉफ्टवेयर आपको मिल जाएगा, जैसे सॉफ्टवेयर कैटेगरीज यहाँ आ जाएगा। यहाँ से आप यहाँ से आप ऑल के सॉफ्टवेयर कैटेगरीज में डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे थ्री डी एनालाइज, इस तरह का बहुत सारे यहाँ पे सॉफ्टवेयर है कैटेगरीज वाइज। तो आपको करना क्या, ऑपरेटिंग सिस्टम पे जाना है। ऑपरेटिंग सिस्टम पे जाने के बाद आप यहाँ देख रहे हैं कि Windows 10 आ गया 64 बिट में, यहाँ Windows 7 है अल्टीमेट 32 बिट्स और 64 बिट है। इसमें बहुत सारे यहाँ पे आपको विंडोज़ दिख रहा है। इसमें आपको करना क्या है, यहाँ से आप सर्च भी कर सकते हैं। सर्च बॉक्स में जाइए और टाइप कर दीजिए विंडोज़।
तो यहाँ Windows 7 8 10 हम टाइप करेंगे क्योंकि हमको all in one all in one यानी कि मल्टीपल bootable बनाना है। एक ही Pendrive में आपका सेवन एट और टेन बनाना है, इसीलिए हम लोग क्या डाउनलोड करेंगे, ऑल इन वन। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है सेवन एट पॉइंट वन और टेन, यानी कि all in one thirty two bits और सिक्सटी फोर बिट, यानी कि आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। या यहाँ पे भी दिया हुआ है seven eight ten all in one, ये दो हज़ार अठारह I S O file है और ये आपका जून दो हज़ार उन्नीस का है। और यहाँ आप देख रहे हैं जनवरी दो हज़ार बीस का भी है। तो इसमें से आप कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम यानी कि कोई भी I S O download कर सकते हैं। जैसे हम क्या करते हैं, इसको ही डाउनलोड कर देते हैं दो हज़ार अठारह, या आप ये दो हज़ार उन्नीस भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, अब देखिए यहाँ पे जब नीचे में आइएगा तो एक दे रहा ऑप्शन आपका थर्टी टू बिट्स, यानी कि अगर आप बत्तीस बिट में डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं क्लिक करके, या सिक्सटी फोर बिट में डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिक्सटी फोर बिट में भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसका साइज़ जो होता है थर्टी टू बिट्स का साइज़ आप देख सकते हैं सेवन जी बी का है और सिक्सटी फोर बिट का है आपका सिक्स पॉइंट सेवन जी बी में। तो अभी हम सिक्सटी फोर बिट ही डाउनलोड करेंगे। सबसे पहले आपको ध्यान ये देना है कि आपके पास कम से कम सात जी बी डाटा होना चाहिए, तभी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सिक्सटी फोर बिट पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख रहे हैं कि आपका डाउनलोडिंग होना शुरू हो गया है, आपका फाइल डाउनलोड हो रहा है, जैसे आप देख सकते हैं। अभी हम इसको डाउनलोड नहीं करेंगे, इसको हम स्टॉप कर देते हैं क्योंकि हम पहले से इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके रखें हैं, यानी कि इस आईएसओ फाइल को डाउनलोड करके रखे हैं, इसलिए हम क्या करेंगे, इसको डाउनलोड नहीं करेंगे। चलिए हम जहां डाउनलोड करके रखते हैं रखे हैं उसको देखते हैं। जैसे यहाँ पे मेरा आईएसओ फाइल डाउनलोड करके रखा हुआ है, ये आपका सेवन एट और टेन है, यानी कि ऑल इन वन आईएसओ है। अब हम क्या करते हैं, इसको मिनिमाइज कर देते हैं। अब सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ISO file download कर लेने के बाद एक और सॉफ्टवेयर हम लोग को डाउनलोड करना पड़ता है, जिसके द्वारा हम लोग बूट बनाते हैं, यानी कि bootable बनाते हैं। उसका, उस सॉफ्टवेयर का नाम है रिफ्यूज़। यहाँ टाइप करेंगे Rufus, R U F U S type करेंगे और सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आप यहाँ देख रहे हैं Rufus three point eleven, three point double one download दिया हुआ है। अब यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ लेटेस्ट वर्जन आ गया है, इस पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। उसके बाद डाउनलोड आएगा। इसका साइज़ ज़्यादा नहीं होता है, वन एम बी का रहता है, तो डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे। अभी क्या हो जाएगा, डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ये रिफ्यूज़ सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड हो जाने के बाद तो आप देख रहे हैं कि ये रिफ्यूज़ सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो गया। इसको हम क्या करते हैं, ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के लिए क्या करेंगे, दिस पीसी में जाएंगे और यहाँ डाउनलोड में आएंगे। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे रिफ्यूज़ डाउनलोड हो गया है। अब हम करेंगे क्या, इसको डबल क्लिक करेंगे और यस कर देंगे। यस करेंगे यहाँ से। अब यस करने के बाद आप देख सकते हैं कि ड्राइव पार्ट प्रॉपर्टीज शो करेगा, यानी कि रिफ्यूज़ का एक विंडो ओपन हो गया है। अब आपको यहाँ पे अपने Pendrive को सिलेक्ट करना है, तो ऑटोमेटिक यहाँ आपका Pendrive, जो Pendrive हम इसमें लगाए हैं लैपटॉप में, वो ऑटोमेटिक यहाँ शो कर रहा है। बत्तीस जी बी का Pendrive था। अगर आपको डाउट लग रहा है तो कंफर्म होने के लिए आप दिस पीसी को ओपन कीजिए और आप यहाँ देख सकते हैं जो Pendrive लगाया गया है वो आपका यहाँ पे शो कर रहा है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ISO इमेज को क्या करना है, सिलेक्ट करना है। उसके लिए आपको क्या करना है, यानी कि जो ISO file हम लोग डाउनलोड किए थे उसको क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो सिलेक्ट पे जाना है और हम जो डाउनलोड करके रखे हैं ISO file वो लोकल डिस्क ई में रखे हैं, सॉफ्टवेयर नाम से फोल्डर में। जिसे यहाँ windows 7 8 10 का ISO file है, यहाँ क्लिक करके इसको क्या करते हैं, सिलेक्ट कर लेते हैं।
तो वो ISO यहाँ आपका सेलेक्ट हो गया है 7 8 10। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से स्टार्ट कर देंगे। यहाँ रिफ्यूज़ की तरफ से एक वार्निंग आता है कि अगर आपके Pendrive में पहले से कोई डाटा है तो वो डाटा डिलीट हो जाएगा। ओके करेंगे। ओके करने के बाद आप देख रहे हैं कि डिलीट हो गया और यहाँ से आपका bootable बनना शुरू हो गया है। तो आप देख रहे हैं कि ISO file 97% कॉपी हो गया है। 100% होने तक वेट करेंगे। अभी आपका ISO file अब 100% कंप्लीट हो गया है। उसके बाद हम इसको क्या करेंगे, क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद आपका ये ISO file क्या हो गया, रेडी हो गया, यानी कि bootable Pendrive जो है वो बन के रेडी हो गया है, तैयार हो गया। अब इसको क्लोज कर देंगे और दिस पीसी को ओपन करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका ये bootable बन के रेडी हो गया इस Pendrive में। अब यहाँ दो शो कर रहे हैं, एक जी और एच और एक एच। ये एच इसलिए शो कर रहा है कि यहाँ इस Pendrive को पार्टीशन किया गया है, दो पार्ट में, दो ड्राइव में इसको पार्टीशन किया गया, इसीलिए ये शो कर रहा है। आपका Pendrive में पार्टीशन नहीं रहेगा, उसमें सिर्फ एक यही ड्राइव शो करेगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसको Pendrive को निकाल लेते हैं। तो आपका Pendrive बन के रेडी हो गया। अब आप कोई भी कंप्यूटर को format करके उसमें windows 7, 8 या 10 कोई भी विंडो इंस्टॉल कर सकते हैं। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।